एक और जहांँ पूरे देश में गंसंत्र दीवस कुई दुम्दाम से मनाय जा रहा है वहीं सहीदो और सवतंतरता से नानियों की याद में जैंगा जैंगा पर तिरंगे पहरा है लेकिन जो सवतंतरता से नानिके प्रज़न है वह कहीं राजियर जता रहे हैं इस पर बातची जी के बारे में कुछ बताएंगा भगत सिंग जी उस लंबी परंपरा का एक हिस्सा थे जिन्हों ने देश की आजादी के लिए संघर्ष किया उनके दादा जी से ये परंपरा चली उनके दोनों चाचा सुतंततां दुलन में रहे सरदार स्वार्ण सिंग उनके छोटे चाच में चले सरदार भगत सिंग जल उस परंपरा का एक हिस्सा थे 1857 के सुतंततां अंदुलन से लेके 1947 तक साड़े साथ लाग से अधिक नवियों को ने देश की सुतंतता के लिए बलिदान दिये और काला पानी की उंची दिवारें सेलिलर जेल की और जगा जगा फासी के हैं कि इस देश के नौजवानों ने अपना खून बहा के इस देश की आजादी को हसिल किया ये देश काफी तरकी कर गया आजादी के बाद लेकिन नेतिक मूलियों में और अपने शहीदों को याद करने में हम लोग पिछड़ गए आप देखिए कि बहुत छोटा सा काल र गया आज हम पाठे करमों में देखते हैं कि शहीदों के बारे में बच्चे नहीं जानते उनके उन्हें कुछ नहीं पढ़ाया जाता और इसके अलावा इस इतिहास को नई पीड़ी से छुपा के रखा गया है सरकारे आती हैं कांगरेस की भी सरकार रही है वीजेपी की भी सरकार रही है इसको लेकर सुतनताता सेनानिया हमारे उनको कितना सम्मान दिया जाया है बहुत थोड़ा दिया गया जी और जिन मुठी बर सुतनता सेनानियों को याद किया जाता है जिन में शहीद भगत सिंग जी की प्रतिमा संसद भवन में लगवाने के लिए लगवक पचास साल संघर्ष करना पड़ा एक स्वाल यह भी है कि अब एक आर्टियाई में खुलासा यह हुआ था कि भगत सिंग जी को सहिद मानने से से इनकार कर दिया बहुंकेद की बात है कि सरकार कहती है कि इसके पास डेश्ट की सुटनतzym बें शहीद हुए लोगों की कोई सुची नहीं है। उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं कि इस देश के लिए किन किन लोगों ने बलिदान दिया और बावजुद इसके के दश्कों से लोग आर्टियाई करके ये कोशिश कर रहे हैं कि सरकार ऐसी सुची बनाए सरकार